36 गड़ के जित्ते भी स्टूडेंट है आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छी अपडेट जो है जनकारी निकल कर आ रहा है अभी इस वक्त और बहुत ही अपडेट निकल कर आया है कि 36 गड़ में जो है टीचर भरती परिक्षा को रिलेटेड एक और महत्वपूर् क्योंकि撃 सब्सक्राइब सिर्फ 75,000 स्टूडेंटका स्टूडेंट का च्छी टेट एकजाम कर पाया और बागए श्टूडेंट का सिजटेट एक्जाम क्वालिफाइ नहीं होगा क्यों कि जब तक आपका टेट एक्जाम क्वालिफाई नहीं हो तब तक आप सिक्षाच भर्ती तीचर भरती परिक्षा में सामिल नहीं हो सकते और इस बार क्या ह edent at Sam's यह आपका एक बार क्वालिफाई हो गाए तो आपको सीजी टेट एक्जाम्स क्वालिफाई हो गए तो आपको जिन्देगी में कभी भी टेट एक्जाम्स देने की जोरत नहीं पड़ेगा अब जब जब 36 गड़ में टीचर भरती वेकेंसिस रिक्वाइमेंट्स भरती परिक्षा होगा आप असानी से जोह आवेदन कर पाएंगा आपको कोई भी प्राब्लम्स कोई भी परिशानी फेस करना नहीं पड़ेगा तो आप से भी स्टुडेंट के लिए काफी जादे इंपोर्टेंट जानकारी निकल कर आ रहा है और यह आपके जाणी ऑफ कर सकते हैं आप लोगों को लगता है आप लोगों को लग रहा होगा कि यार मेरा और उब टुलेटस कोई मई उन्म कौनपपईटिशन कर पाई ह Bothивает質 इस तरह भी आह से चिस थरीवारोंद में डिए और में सिर्फ है 50 प्रतिशत यानि 75 नंबर लाने पर सीजी टेट एक्जाम जो है क्वालिफाई होना था ठीक उसी प्रकार आप जो है सीटेट एक्जाम में भी आपको बहुत एक मिनिमम नंबर लाना होते देना इसके पाद आपका सेलेक्शन असानी से जो हो जाता है और कोई भ पाइड और डियलेट का डिग्री सेटिफिकेट कोर्स हैं वह इसमें जो आवे दन कर सकते हैं आपको बताता हूं पर इसके सिलेबस के बारे में संपूर्ण जनकारी मिल पाएगा तो हम सिलेबस के अगर हम बात करें तो 150 प्रश्ण जो है पूछे जाते हैं तो 150 प्रश्ण होता है वो होता है आपके जो है निगेटिव मार्किंग जिपता ज्यादा हो सके आपको जो है निगेटिव मार्किंग माइनस मार्किंग से बच के रहना यदि आपको निगेटिव मार्किंग से बचने के तरीके पता चल जाते हैं कि कितने क्वेस्टन सौल्व करने जिसे ह काफिस जादा important होता है background आप ऐसे काफिस student को तो यह लगता होगा कि यार हिंदी का तो प्रश्णा है हिंदी के प्रश्णा तो हम असानी से solve कर लेते होंगे लेकिन हिंदी के background को solve करना जो इतना कर पाएंगे तो काफिस जादा difficult रहता है देखिए व्याफर्म का कोई भी competition exam जो है इसना असान नहीं होता जितना की आप लोगों को लग रहा होगा आप लोग यह सोचेंगे कि एक से जो घंडे के पढ़ाई करूंगा तो exam को qualify कर लूँगा तो ऐसा होने वाला नहीं है आपक करके लिए आपको कदम बढ़ाने की जो है जो ज़रूरत की बस महनत करनी की देरी होती है आप लगततार महनत करते रहें गे तब जाकर आपको सफलता हैं मिलती है एक ही बार में सफलता मिलती नहीं है बस consistency maintain कीजिये जो पढ़ाई कर रहे है उसे daily पढ़ाई कीजिए regular कीजि मुझे result मिल जाएगा तो असा नहीं होता। और आभा को जिबी में से इसा बार में सफलता भी मिल जाया ये भी मुम्कृन नहीं है। आपको है तो असा फबलता भी मिलेगी तो एको अपनी हार नहीं मानना है। को यहने सुचने कि यार मेरे किसमत में तो अब मेर जो क लिखना ही यह नहीं है आर जली के तो मेरे किस्पत के रोना मत मत रोouter किसमत जैसी कोई चीज छीज uit कंich default में तिम्हारी किस्मत में आगर तुम्हारी हर्प में जो चाहँ वोगा तुम्हें जरूर मिलेगा लेकिं मैं आपको बोलना चाहतूं कि ऐसी कोई भी बात नहीं आपके सांथ क्या होगा कल क्या होने वाला है आपकी जिन्दगी बदेगा या नहीं Speed नहीं खुछ वखार नहीं है और किसमा तो हम खुद बनाते हैं तो जिन्दगी के फैसले अगर आप अच्छे से आज पढ़ाई करेंगे मैंफन करेंगे तो आगे चलकर आपको जिन्दगी में सफलते मिलेंगे शक्सिस मिलेंगे इस सब कुछ कि आपको इउपर ही निर्भर करते हैं, किसी और की उपर निर्भर नहीं करता, अब बात करें मैं तकिन, तो वहीं गड़िज के प्रशन को देखकर काफ़ी स्टूडेंट जो है, इस्टेस में आ जाते हैं, परिशान हो जाते हैं मैंसे के फ्रेशन हैं तो इसी चीज को सॉल करने के लिए आप जो है डाक्टर आरेश चागरवाल का बुक लेशते हैं वन अब दी मोश्ट बहुत ही अच्छा बेश्ट बुक्स होता हैं जिसे आपके जिते भी गड़ित के जो डाउट से थे प्रेशन रहते हैं आपको लग रहा होगा कि बहुत जादा प्रशानी होता है प्राब्लम्स होता हैं मैसे के क्वेस्टन को समझने में सॉल करने में तो इससे आप असानी से जो है सॉल कर पाएंगे तो मैसे में आपका घटांग बीजी वेंजग गुड़न खन समीकरंग शेंडिया ब्याज अनुपास समानुपास चुक्रविद्धी ब्यास अधारान ब्याज लगू कर रखिए सभी आपके एक्जाम्स में पुछे जाते हैं तो इस तरीके से आप मैसे के तयारी हचे से कर पाएंगे और आपके मैसे गड़िद के तयारी हचे से खोपाएगा तक बस मैंन थुटिया थैरी करते रहिए आपको जिंदगे में जिस सफ़क्सेस जुए जरूर मिलेगी वो किस तो लोग बोलेगे ये लोगों का काम होता है कहना यदि इस वक्त आपसे सफल है आज जिन्दगी में आगे नहीं बढ़ रहे हैं तो यही सही वक्त है बस महनत कीजे, साल 19 से अच्छे से महनत कीजे, बोलने वाले को बोलने दीजे, जिस दिन आप सक्सेस हो गए, उसके बाद बोलने वाले अपन मिलेगा तो प्लीज कंसिस्टेंसी मेंटेंड करके मेहनत की जांए अगर वीडियो सोब लोग उपच्छा लगा हूं पसंद आया तो फ्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर अगर नए हैं तो फ्लीज चैनल को से बिस्क्राइब कर लिजिए और आपका अगर कोई भी कुछ भी प्रेशन पूछना चाहते हैं तो आप अपने डाउट जो है जरू क्लियर कर सकते हैं तो जिसना ज्यादा हो सके आप जो है कमेंट कीजिए और आप से दिके कमेंट का में रिपलाई जो है अवस्पे करूंगा तो इसी तरह से मेरी चैनल पर इसी तरह से इस रिक्वाइमेंट काउंसलिंग से रिलेटेड वीडियो जो आप लोगों को मिलते रहेंगे तो धाइंक्यू मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यावाद आप से दिका तो एक्जाम्स की तहरी करना सुरी पड़ दीजिए